हेलो एवरीवन, एक और नए वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम Pratyay Prakash है और ये आज bank nifty का एक्सपायरी है। ज़्यादा क्वांटिटी से तो नहीं करेंगे ट्रेड, दस हज़ार से ही करेंगे, क्योंकि मतलब दस हज़ार क्वांटिटी नहीं, दस हज़ार कैपिटल से, क्योंकि आप खुद नोटिस करो पिछले कुछ दिनों से मार्केट काफ़ी ज़्यादा साइडवेज है। और ये सच में कॉल का ही प्रीमियम है ना। अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, ये निफ्टी का प्रीमियम लगा हुआ था, इसको इंडेक्स यहाँ से चेंज कर सकते हैं, निफ्टी बैंक। Then हम लोग शायद अभी हम लोग एट द मनी का कॉल लगाते हैं, ठीक है, ठीक है, समझ गया। उसके बाद प्रीमियम तो मूव कुछ खास कर नहीं रहा है, तो यहाँ पर जो मेरा सेटअप रहता है ना, मैं इसका हाई और इसका लो, मज़ा आता है। मतलब पता है ये हाई लो मार्क करने से एक चीज़ पता चल जाता है कि यार मार्केट इन दोनों के बीच में है ना, तब ट्रेड करना ही नहीं है। मतलब एक घंटा दो घंटा रहेगा ना तो पता चल जाएगा क्या आ रहा है यार। हाँ ठीक है, चौदह परसेंट चार्ज है, हटाओ इसको। देखो आज मैं बैठा हूँ ट्रेड करने के लिए, बट आज मेरा मिड सेमेस्टर भी है, लग नहीं रहा होगा क्योंकि ग्यारह बजे से मिड सेमेस्टर और साढ़े नौ में मैं बैठा हूँ ट्रेड करने के लिए, बताओ यार। ठीक है, तो पंद्रह से बीस मिनट देखेंगे मार्केट में, एक ही ट्रेड लेंगे एंड अगर कुछ सेटअप बनता है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ। वैसे दस हज़ार कैपिटल से इसीलिए ट्रेड कर रहे हैं क्योंकि कैपिटल है नहीं, यूट्यूब से भी पैसा आया नहीं है। <laughs> नहीं यार ऐसा नहीं है, यूट्यूब से जो पैसा आता है ना मैं उसको ईएमआई में भर देता हूँ। <clears throat> यूट्यूब का अर्निंग दिखाएं क्या अभी? अभी मार्केट ऐसा चल रहा है फालतू सा, ठीक है। इसका ब्रेकआउट करेगा ना और ऊपर कोई कैंडल क्लोज करेगा, एक मिनट के टाइम फ्रेम पे पहले मैं चेक करता हूँ। अरे यार ये एक मिनट के टाइम फ्रेम पे आ, सही जा रहा है मार्केट, ठीक है। देखो यहाँ से रिजेक्शन भी ले रहा है कैंडल ईएमए से, तो स्पाइक तो आ सकता है, लेकिन देखो यहाँ से अगर ये क्रॉस करेगा ना तब एक एंट्री प्लान बन सकता है, लेकिन इतना जल्दी क्रॉस नहीं करेगा मुझे ऐसा लगता है। सेलर्स जो है ना काफ़ी सही है और bank nifty आज भी साइडवेज होने वाला मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। काफ़ी दिन से मार्केट थोड़ा साइडवेज है, मतलब काफ़ी दिन से नहीं है, दो दिन से तो एटलीस्ट है ही ना। ऑप्शन बाइंग के लिए तो बिल्कुल मार्केट नहीं है, काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट है। अगर इन दोनों रेंज के बीच में मार्केट रहता है तो ट्रेड तो करना ही नहीं है, लेकिन आ, कुछ तो बात करना है ना। तो मैं बात कर रहा था अभी यूट्यूब का, ठीक है, कि यूट्यूब पे पैसा आता है तो मैं ट्रेड लेता हूँ नहीं लेता हूँ। सही बोलूँ तो यूट्यूब से काफ़ी कम पैसा आता है, इतना पैसा आता है कि मैं बस अपना फ़ोन का ईएमआई भर सकता हूँ। देखो प्रीमियम कितना ज़्यादा डिके कर रहा है, छोड़ो यार, मार्केट अभी देख, छोड़ो, देखते हैं यूट्यूब से कितना पैसा आया है मुझे। ऐसा ही बोले तो मुझे खुद आइडिया नहीं उतना। यूट्यूब स्टूडियो Analytics, okay, reveal date reveal कर दिया। देखो नौ हज़ार नौ सौ सतहत्तर रुपये बना इस महीना। वैसे इस महीने का नहीं है ये, पिछले महीना, आज कितना तारीख है, पच्चीस तारीख, पिछले मंथ पच्चीस तारीख से इस मंथ पच्चीस तारीख का है, ठीक है। तो यूट्यूब पैसा कब से कब देता है, एक तारीख से तीस तारीख के बीच का। तो जैसे ही पच्चीस से एक तारीख होगा ना, तो ये पैसा और कम हो जाएगा, क्योंकि इस मंथ मैं काफ़ी कम लॉन्ग वीडियो अपलोड किया हूँ, ठीक है। तो एटलीस्ट हाँ नौ हज़ार तक आ जाएगा, और मेरा ई एम आई भी एग्जैक्ट नौ हज़ार ही है, ठीक है। <laughs> नौ हज़ार लगता है तो वो चल जाएगा उसी में यार। लेकिन ये सब दिखाना नहीं चाहिए, लाइव मार्केट में मैं ट्रेड करने आया हूँ कि यूट्यूब इनकम दिखाने आया हूँ, ठीक है। <laughs> और मेरा एग्ज़ाम भी है, पता है मेरा किस चीज़ का एग्ज़ाम है आज। मार्केट मूव ही नहीं करेगा। हाँ समझ गया, ऑप्शन सेलर का पैसा है, ऑप्शन सेलिंग तो आता नहीं है करने, आता तो है करने लेकिन पैसा ही नहीं है उतना। अ, आज मेरा एग्ज़ाम है, पता नहीं बायोलॉजी के स्टूडेंट होंगे उनको समझ में आ जाएगा। ट्रांसलेशन एंड ट्रांसक्रिप्शन का नाम अगर सुने होगे आप कि कैसे डीएनए से प्रोटीन बनता है या फिर डीएनए से आरएनए बनता है और आरएनए से प्रोटीन बनता है, उसको हम लोग ट्रांसलेशन कहते हैं। मतलब सॉरी मतलब ये इस चीज़ का मेरा एग्ज़ाम है बायोलॉजी का, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का आपने नाम सुना होगा। तो ये सब थोड़ा सा पहले से आता है मुझे, तो उतना इग्नोर करते हुए मैं अपना ट्रेडिंग करियर पे ध्यान दे रहा हूँ। <laughs> बट मार्केट सही तरीके से ध्यान नहीं दे रहा अपने ऊपर। ओके, निफ्टी को देखते हैं। निफ्टी भी स्ट्रगल करते हुए, ये कहाँ पर ड्रॉ किया है मैंने यार इसको। तो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे जब बड़ा कैंडल बनता है ना, और पिछले दो दिन से मार्केट अगर साइडवेज है तो प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होता है कि दोपहर को मूवमेंट आना रहा तो दोपहर को मूवमेंट आएगा, सुबह में उतना खास मूवमेंट आएगा ही नहीं, क्योंकि ये कैंडल बनने के बाद ऐसे मार्केट झूल जाता है एक तरीके से बोल दो, मतलब रफ लैंग्वेज में। लेकिन अगर गलती से इसका ब्रेकआउट आ गया तो एक अच्छा और बाइंग दिख सकता है। लेकिन यहाँ पर ये जो बायर्स है ना, थोड़ा सा सपोर्ट तो दिखा रहे हैं मार्केट को ऊपर ले जाने का। क्लियर एंड क्रिस्टल रहना चाहिए एकदम, जितना आता है उतना ही बोलो, अगर नहीं आता है तो एक्सेप्ट करो कि हाँ इस जगह पर मैं अगर ट्रेड लिया हूँ तो हाँ मतलब नहीं पता है कि यार क्यों लिया हूँ, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है, लोग ले लेते हैं ज़बरदस्ती का या फिर फोमो में आके ले लेते हैं और उसको झूठ मूठ एक्सप्लेन करते रहते हैं कि यार देखो यहाँ पर ये कैंडल बना है ना, तो मुझे ऐसा लगा था कि यहाँ से और मार्केट गिर सकता है, ठीक है। तो इस कैंडल के बेसिस को देखते हुए बस मैं यहाँ पर ट्रेड लिया एंड छोटा सा स्कैल्प किया, उनका क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा बड़ा रहता है। मैं आजकल एक चीज़ और नोटिस कर रहा हूँ, हर यूट्यूबर का व्यूज़ देख रहा हूँ कि जो फाइनेंस क्रिएटर में है उनका व्यूज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। केवल मेरे चैनल पे व्यूज़ नहीं आ रहा है, बहुत, बहुत सारे मैक्सिमम चैनल पर जो है ना थोड़ा सा व्यूज़ डाउन हो गया। पता नहीं लोगों को किस तरीके का कंटेंट में इंटरेस्ट आ रहा है। अब छोड़ो यार, दूसरे लोग का छोड़ो, मेरा कम से कम वीडियो देखा करो।
और एक और चीज़ बताऊं, मैक्सिमम ऑडियंस ना लालची है, केवल पीएनएल देखने के लिए आते हैं यार, प्रॉफिट और लॉस कर जल्दी से ट्रेड लो, और फिर जो पीएनएल का फ्लक्चुएशन होता है ना, अरे यहाँ पर अब प्रॉफिट होगा इसको, अब लॉस होगा इसको, ये सब केवल देखने आते हैं। आप उनको मतलब ही नहीं रहता है कि यार मुझे सीखना है, सीखने का तो बात ही नहीं है, क्योंकि आज के टाइम पे ना काफ़ी ज़्यादा लोगों को इतना नॉलेज हो चुका है कैसे ट्रेड लेते हैं, कैसे उसको एग्जीक्यूट करते हैं, कितना टारगेट रहना चाहिए, कितना स्टॉप लॉस रहना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे बाइंग में तो जा रहा है अच्छा खासा, प्रीमियम में भी मूवमेंट आ रहा है। तो बस उनको प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोगों को अभी प्रॉब्लम क्या है साइकोलॉजी का, थोड़ा सा वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे ओवर ट्रेडिंग को, बस वही एक दिक्कत है। एक बार पहला ट्रेड में लॉस हो गया, उस लॉस को रिकवर करने के चक्कर में दूसरा ट्रेड लेंगे, अगर गलती से वो रिकवर भी हो गया ना वो ट्रेड, पहला ट्रेड वाला लॉस, तो तीसरा ट्रेड लेंगे और सोचेंगे कि आज का दिन प्रॉफिट में क्लोज करेंगे, और फिर लॉस हो जाता है। तो ये होता रहता है, ठीक है, ज़्यादा दिल पे नहीं लेना है, ये सबके साथ होता है।
मैंने अपना सेटअप बंद कर दिया था, मैंने यहाँ पर एक ट्रेड लिया है पुट साइड की तरफ एंड इसलिए कैमरा आपको ऑफ दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो स्पाइक कितना आया था अच्छा प्रीमियम में, और यहाँ पर मैं लगभग 1100 का प्रॉफिट बुक किया था, सिंगल ट्रेड लिया था। एंड ट्रेड का लॉजिक ये था, बस मार्केट ये जो लेवल था ना, इस लेवल का ब्रेकडाउन करता है डाउन साइड की तरफ, और मार्केट लेवल के नीचे कैंडल क्लोज करता है ना, तो मैं वहाँ पर ट्रेड लेता हूँ और लगभग एक से दो मिनट के अंदर वो ट्रेड कंप्लीट हो जाता है और लगभग 1100 के प्रॉफिट में मैं डे को क्लोज़ कर देता हूँ। तो ये सिंगल ट्रेड मैंने लिया था और छोटा सा स्कैल्प किया था 75 क्वांटिटी से, तो मैंने डे को यहीं पे क्लोज़ कर दिया।